हलो एवरिवन आज है 18 जन्वरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्फिबिम इवन्यू के बारे में इन्फिबिम इवन्यू का शहर 44 रुपीज के आज सपास ट्रेट कर रहा है तगरीबन 8.5% का ग्रोथ यहां पर जरूर देखने को मिला है आज दिन में लेकिन आज ये 12-15% की तेजी दिखा चुका था ये शयर रीजन ये था कि बोनस को लेकर बड़ी ख़बर आई थी और एक जटके में ये फट गया लेकिन वीडियो में हम उन सारी चीजों के बारे में डिसकल्श भी करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर दीजे क्योंको आगे भी बहुत सारे वीडियों हैं जो आपको काफी जादा help करेंगे तो infibium even you 44 rupees का share है आज जब market खुला था बढ़िया रफतार इसने पुखने थी 46 rupees तक पहुंचा था यह 46.50 rupees तक गया था यह बड़ी तीजी थी लेकिन बाद में धीरे धीरे दीरे दीरे करेंगे नीचे की तरफ टूटिया इवन एक महिने में देखें तो 15% का growth है आप देखेंगे 38 rupees का share था यह तेजी देखने को मिली और अगर आप में चनलों को regular follow करते हो तो अभी पिछले एक महिने में कम से कम दो वीडियो में बना चुका हूँ एवनियों के उपर और दोनों में मैंने कहा था कि 40 rupees के नीचे मिल रहा है खरीदारी के मौके हैं 45 rupees के आसपास पहुँचे बेचो और भाग जाना यहां से रुकना मत फिर यहां पर तो काफी सारे मौके मिले थे इस महिने हमें 40 rupees के नीचे खरीदारी के और आज बेचने का भी मौका मिला था यहां पर अगर हम देखे पिछले एक साल में तो आप एक चीज को अगर आप analyze कर रहे हो तो आप देखो कि growth एक साल में सिर्फ 7% का है लेकिन ups and downs काफी जादा है शेर इससे पहले भी 40 rupees के नीचे गया वापस तेजी दिखा दी और पहुंच गया 55 के करीब वापस शेर 40 rupees तक उससे नीचे गया 37 के आसपास पहुंचा वापस तेजी दिखा दी पहुंच गया 55 rupees पर वापस 40 रुपे से नीचे गया वापस तेजी दिखाई पहुंच गया 50 रुपे से उपर वापस ये गया उसी लेवल के आसपास और वापस अभी भागने की कोशिश कर रहा है और भी बोनस की खबर ने डेफिनिटली यहाँ पर जोश भरा जरूर है खबर के उपर जाए तो वाइया बोर्ड ओफ इन्फी विम एवन्यू तो कंसीडर बोनस इश्यू और फंड रेजिंग दोनों चीजों को लेकर इनकी मीटिंग होने वाले बोर्ड मीटिंग है 31 जन्वरी को इनकी बोर्ड मीटिंग है आज 18 जन्वरी हुई है 31 जन्वरी को इनकी बोर्ड मीटिंग होने वाली है जहां पर बात चीत करी जाएगी बोनस को लेकर बोनस इश्यू करने को लेकर और जो अभी इनके existing shareholders है उनके लिए बोनस ठीक है दो बोर्ड विल आलसो कंसीडर अगर हम बात करे तो भाईया बोर्ड विल आलसो कंसीडर दा इश्यूरंस ओफ दे एक्विटी शेर और अधर सिक्यूरिटी अफ दे कंपनी बाई वे ओफ अगर हम सिंपल बात समगे बात चल रही है दो चीजों के बारे में डिसकस होगा बोनस को लेकर और फंडरेजिंग को लेकर और दोनों ही चीज़े पॉजिटिव है लेकिन लेकिन क्या करना चाहिए तो देखे आज के दिन में इसी चीज़ को लेकर तकरीब एंसके वॉल्यूम्स पे भी मैं अगर नजर करू तकरीब दिन साड़े तीन करोड से भी जादा के वॉल्यूम्स नजराये हैं बड़ी कौंटिटी में शेयर ट्रेड हुए है मेटकैप शेयर है ये 5,800 करोड से भी जादा के इसका मार्केट कैप है वॉल्यूम्स की बात करे तो हाँ वॉल्यूम्स भी आज काफी अच्छे देखने को मिले थे इसके प्रमोटर की होल्डिंग की बात करू तो है या प्रमोटर की 31% की होल्डिंग जरूर है लेकिन FIX ने खरीदारी करी है December quarter में 7.13% की होल्डिंग 7.59% है Mutual Fund के पास 0.03% की होल्डिंग है हलाग या प्रमोटर की होल्डिंग के बारे में बात करें उससे पहले अगर हम देखें तो 2021 में जो इन्होंने डिविडेंट पिये किया था वो एकदम चिंदी डिविडेंट था तो कोई अच्छा डिविडेंट था नहीं पहले जिए कमपनी के ये वेबसाइट है इनस्पे पने अगर हम बात करें तो in short company करती किया है company जो एक bridge होता है ठीक है payment अगर आप करते हो तो भया आप cards payment करते हो online payment करते हो तो bridge का जो bridge होता है वो है ये inshort company क्या करती है कि मान लीजे इनके कई सारे cc revenue हो बिल एवन्यू हो गया तो यह सिधा इंटेग्रेट करते हैं सिधा डिजिल प्लाटफर्म स्वागेरा जो होते हैं पेमेंट सॉलूशन प्रोवाइडर आप मान के चलिए इनको सिसी एवन्यू अगर आप कई बार पेमेंट भी करते हैं तो आपको देखने को मिलगा बिल एव परसन लोग होल्ड करने की नसियत आपको दे रहे हैं यहां पर इनके रिवन्यू लगाता तूट रहे थे अब 2017 से लेकर 19 तक बढ़िया रिवन्यू थे 440 करोड के रिवन्यू 1160 करोड तक पहुँचे लेकिन 20 में रिवन्यू तूट गया 630 करोड रहा अब बाद में 21 से बढ़के 675 करोड जो कहागी अच्छी बात है और प्रॉफिट में भी सेम चीज हुई है तीजी आ रही थी तूट गया वापस थोड़ी बहुत तीजी द रहे हैं उनके रिवन्यू आल्मोस्ट आपको 5500 करोड तक देखने को मिल रहे हैं मतलब इसी तर रफ्तार से बढ़ेंगे तो 1000 करोड के तो रिवन्यू आराम से होई जाएंगे और बात करेंगे अगर प्रॉफिट की तो जो 61 करोड का प्रॉफिट हुआ थे 2021 में तो इस ब बन्यू में बढ़िया उचाल है ये एक अच्छे संकेत है इन्फी बीम को लेकर देखे तो खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि शेर और बोर्ड जोन में नहीं है कोई भी रेट फ्लेग नजर नहीं आ रहा है लगें कहदू देखिए लॉंग टर्म का शेर नहीं है ये अगर आप ये मान के चल लोगे भाया लॉंग टर्म में पैसा बनेगा तो यहां पर लॉंग टर्म की खरीदारी करकीने की गलती मत करना इसको 40 रुपे के नीचे खरीदो 45-50 पे जाए बेचो और भाग जाओ ये स्ट्रटरजी मेरे हिसाब से काम करेगी लॉंग टर्म का श है जो कि मैं मानता हूं कि सही भी है लेकिन मेरे हिसाब से जो खरीदारी के मौके बनेंगे वो 40 रुपे के नीचे बनेंगे उससे उपर मैं इसको खरीदना उतना ज्यादा पसंद नहीं करूंगा तो यहां से यह तूटके नीचे आया था 20 रुपे तक गया वापस अच्छ रुपे का जो लेवल है वो थोड़ा सा परिशान कर रहा है 45-50 का लेवल वो खरीदारी की मुझे लगता है कि वहां पर रिस्क जादा है रिवार्ड कम है मैं मैं मानता हूं कि यह जो बोनस की बात है यह बहुत अच्छी बात है ठीक है फंडरेजिंग की बात और भी अच् का शेर कोई उतनी बड़े प्राइस पर ट्रेड नहीं कर रहा है ठीक है तो मैं यही को और इवन जब इन्होंने बोनस दिया था तो बोनस देने के बावजूद भी अगर हम देखे तो शेर प्राइस में आपको गिरावट ही देखने को मिली है ज्यादा तीजी नहीं आई ह टूटा ही है यह तो अभी के लिए मैं कहूंगा देखो मुझे कंपणी पसंद आती है इसमें कोई शक्ति बात नहीं है इसमें मुझे पसंद आता है लेकिन यह मुझे पसंद आता है स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं 40 से नीचे खरीदता हूँ 45-50 के आस-पस मैं बेचत क्यार में कई सारी कमपणीस हैं यहां पर कई सारी कम्पटिशन से क्ई सारे लोग एंटर करेंगे यहां पर आने वए दिनों में कई सारे स्टार्टपस है इसको लेकर तो ऐसा नहीं है कि कमपनी को यूनिक चीज कर रही है रहां इनकी फंडिंग पर डिपेंड करता है और नाइस जियो का भी नाम सामने आता है यहां पर तो सारी चीजों को लेकर मैं यहीं कहूंगा चालिस के नीचे खरीदो पैतालिस पचास के आसपास जाए लालच मत करो बेचो और भाग जाओ वडियो को यहीं पेंड़े करोंगा पसंद आए हो तो लाइक करो शायकर चैनल पगरा पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और इन फी विम इवन्यू के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखते बता सकते हैं थैंक्यू